मैंने एक रुपए में Sikkim का इतिहास खरीदा। यह एक आकर्षक घटना है जो कुछ समय पहले मेरे नगर Singtam में घटी थी। मैं अपनी स्वनिर्मित लाइब्रेरी के लिए पुरानी पत्रिकाओं की तलाश में त्रिवेदी स्टोर, पत्रिकाओं और समाचार पत्रों को पढ़ने के लिए मेरा लोकप्रिय पड़ाव में था जब एक हिंदी उपन्यास के शीर्षक ने मेरा ध्यान आकर्षित किया। Jagat ki Sikkim Yatra, जो अंग्रेजी में जगत की यात्रा Sikkim है, मेरे लिए एक अद्भुत खोज थी। पुस्तक का शीर्षक मेरी कल्पना और जिज्ञासा को पकड़ने के लिए पर्याप्त था, भले ही मैं उपन्यास पढ़ने का प्रशंसक नहीं हूँ। पुस्तक के प्रत्येक पृष्ठ को पढ़ने के बाद मैं दस्तावेज की सामग्री से चकित रह गया। भले ही पुस्तक में कहा गया है कि इसकी कहानी और चरित्र संयोग हैं, संपूर्ण विषय 1973 में Sikkim के विलय को चित्रित करता है। मैंने Sikkim के लोगों, Chogyal और उनके परिवार, भारतीय अधिकारियों, अमेरिकी सीआईए एजेंटों और चीन के एक चरित्र के सामने आने वाली स्थिति के बारे में पढ़ा। कहानी में सब कुछ था और एक अंतर्राष्ट्रीय ठग जगत नामक एक केंद्रीय चरित्र के आसपास केंद्रित था। उन आंदोलन के दिनों का एक एक मिनट विवरण बड़े करीने से दर्ज किया गया है, जैसे कि लेखक ने इसे देखा हो। मुझे यकीन है कि लेखक ओम प्रकाश शर्मा ने Sikkim राज्य की घटनाओं के बारे में पर्याप्त अध्ययन किया होगा। चूंकि किताब पुरानी थी और जब उसे प्रकाशित किया गया तो उसकी कीमत दो रुपये थी। मुझे केवल एक रुपये का भुगतान करना पड़ा। भारतीय लेखक ओम प्रकाश शर्मा हिंदी भाषा में कई अपराध और थ्रिलर उपन्यासों के लेखक हैं। उन्हें हिंदी पल्प फिक्शन के सबसे प्रसिद्ध लेखकों में से एक माना जाता है और उन्होंने 300 से अधिक उपन्यास जारी किए हैं। केशव पंडित, इंस्पेक्टर आज़ाद, बांकेलाल और सुपर कमांडो ध्रुव दूसरों के बीच शर्मा के सबसे प्रसिद्ध कार्यों में से कुछ हैं। उनके उपन्यास उनके उन्मत्त एक्शन, मनोरंजक कहानियों और प्यारे पात्रों के लिए जाने जाते हैं। उन्होंने कई किताबें लिखी हैं जिन्हें टेलीविज़न शो और कॉमिक किताबों में रूपांतरित किया गया है।
बड़े दुख की बात है कि आज यह किताब मेरे पास नहीं है। मेरे एक मित्र इसे पढ़ने ले गए थे। बाद में मुझे पता चला कि किताब उनके घर से गायब हो गई है। फिर भी आज जब मैं हिंदी उपन्यास की पुरानी किताबें देखता हूँ तो मेरी आंखें हमेशा Jagat ki Sikkim Yatra शीर्षक खोजती हैं। Sikkim पर अधिक रोचक कहानियों के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। देखने के लिए धन्यवाद।